बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel Bilal programmer. Friends, आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे JavaScript के अंदर arithmetic operator के। हमारे पास arithmetic operator क्या होता है? arithmetic operator हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं अपनी डिफरेंट दूसरी लैंग्वेज के अंदर। अगर आप बिल्कुल नए हैं तो आप लोग ये जान लें कि जहाँ कहीं भी जिस कहीं किसी भी सब्जेक्ट के अंदर जब arithmetic operator का जिक्र आ जाए तो आप लोगों ने सबसे फ़ौरन अपने माइंड में ले आना है कि arithmetic की बात की जा रही है, यानी कि मैथमेटिकल स्टेप्स की बात की जा रही है। और उसके अंदर हमारे पास सबसे जो चीज़ इसके अंदर आती है, हमारे पास आता है सबसे पहले सम, जिसको हम लोग एडिशन कहते हैं। दो वैल्यू को या तीन वैल्यू को, मल्टीपल वैल्यूज को हम लोग ऐड करते हैं। उसके बाद हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं, यानी कि सब्ट्रैक्शन माइनस होगी, मल्टीप्लिकेशन हमारे पास जो है मल्टीपल स्टैरिक हम लोग यूज़ करते हैं। उसके बाद एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट हमारे पास होती है यानी कि जहाँ जिस जगह पर JavaScript के अंदर दो साइन यूज़ होना, दो स्टैरिक हो, यानी कि दो मल्टीपल साइन यूज़ हो, तो समझ लेना कि उसकी पावर की बात हो रही है। यानी कि हमारे पास दो की पावर तीन है ना, अगर दो और तीन के दरमियान में हमारे पास स्टैरिक आते हैं तो हमारे पास दो की पावर तीन बन जाएगा। ये कैसे होगा, हम लोग इसका जो है प्रैक्टिकल अभी काम देखते हैं। उसके बाद हमारे पास डिवीजन होती है, डिवाइड जिसे हम लोग करते हैं। फिर उसके बाद हमारे पास मॉडुलस और रिमाइंडर का ऑपरेटर होता है, जिसको हम लोग परसेंटेज से रिप्रेजेंट करते हैं। इसका भी हम लोग प्रैक्टिकल वर्क देखेंगे। उसके बाद इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट। इंक्रीमेंट का मतलब होता है कि हर वैल्यू जो है वो इंक्रीमेंट होती है, एक स्टेप, एक वैल्यू इसके अंदर ऐड होती रहती है। डिक्रीमेंट, डिक्रीमेंट से मुराद होता है कि हर वैल्यू जो है वो डिक्रीमेंट होती है, एक, यानी कि एक वैल्यू माइनस होती है। हम लोग इसका प्रोग्राम बनाते हैं, फिर आपको बहुत अच्छे से इसकी समझ आएगी। तो मैं सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, var a is equal to मैं फाइव लेता हूँ। एक बात याद रखिएगा कि जो भी आप लोग वेरिएबल यूज़ करें ना इसके अंदर, वो यानी कि जो हमारे पास arithmetic operator है ना, वो ऑलवेज नंबर वैल्यूज़ के ऊपर हमारे पास जो है वो इम्प्लीमेंट होगा, उसके अलावा किसी के ऊपर नहीं होगा। अब मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर मैं लिखूँ document dot write, document dot write करूँ। इसके दो मेथड है, या तो आप लोग डायरेक्ट ही ए प्लस बी कर दें, यहाँ पे आप लोग या तो डायरेक्ट ही ए प्लस बी कर दें, उसके बाद ओपन विद लाइव सर्वर करें, उसके बाद आप लोग जो है या तो डायरेक्ट उसको ऐसे कर दें, आपके पास आंसर जो इसका आ गया ट्वेल्व, इसका आंसर आपके पास ट्वेल्व। या आप लोग एक तीसरा वेरिएबल भी ले सकते हैं, जब आप लोग इस तरह से var c is equal to, तीसरा वेरिएबल लिया मैंने c is equal to, और इसके अंदर अब जो मैं वैल्यू रखूंगा a plus a plus b कर दूंगा। अब मैं फिर इस c को जो है इस जगह पर मैं लिख दूंगा। आप लोग इस तरह ये इस तरह भी आप लोग जो है वो कर सकते हैं, फिर भी इसका आंसर जो है ट्वेल्व आएगा। अगर माइनस करना हो तो इस माइनस की जगह पर मैं माइनस कर दूं, कंट्रोल एस करूं तो मेरे पास जो है ये सब्ट्रैक्ट हो गया माइनस फोर, क्योंकि ये वैल्यू ज़्यादा है इस वजह से हमारे पास माइनस फोर आ गया। मैथ तो मैथ तो आप लोगों को आती ही है, I know that. उसके बाद मैं यहाँ पर अगर मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे पास थर्टी टू आंसर आना चाहिए, इसका थर्टी टू आंसर आ गया परफेक्टली। अगर मैं इसके साथ जो है डिवीजन कर दूं, कंट्रोल एस सेव करूं, तो मेरे पास आंसर ज़ीरो पॉइंट फाइव आ गया, क्योंकि जब हमारे पास वैल्यू जो है फोर के एट पे करेंगे, अगर इसकी वैल्यू मैं यहाँ पर टू कर दूं, कंट्रोल एस सेव करूं तो हमारे पास जो है ये आ गया, टू आ गया। उसके बाद मल्टीप्लाई देख लेते हैं। मल्टीप्लाई अगर मैं करूं टू को तो ये arithmetic हम लोग ऑपरेटर जब परफॉर्म करें एट आ गया। तो आप लोग सिंपल जो है बार बार भी इनको जो है डिफरेंट यूज़ कर सकते हैं, सिंपल कैलकुलेटर बन जाएगा। आप लोगों को टास्क है, आप लोगों ने परफॉर्म करना है, मुझे कमेंट में बताना है कि आप लोगों ने ये काम किया। करना क्या है कि ये जिस तरह मैं एक एक करके कर रहा हूँ, आप लोगों ने डिफरेंट ले लेनी है डॉक्यूमेंट्स और यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन, डिवाइड, रिमाइंडर, जो जो हम लोग ऑपरेटर यूज़ करें इन सबको इकट्ठे करना है आप लोगों ने। उसके बाद हमारे पास जो है एट आ गया आंसर, हाँ एट आ गया। अब हम लोगों ने, अब हम लोग क्या करते हैं कि इसके अंदर जो हम लोगों ने एक्सपोनेंट फंक्शन पढ़ा था, मैं इसको वैल्यू टू कर देता हूँ यहाँ पर। उसके बाद मैं यहाँ पर एक और ऐड कर देता हूँ स्टैरिक। अब मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ तो इसका आंसर मेरे पास जो है फोर आ गया। अब मैं क्या करता हूँ कि वैल्यू इंक्रीज कर देता हूँ ए की, कंट्रोल एस से सेव करूँगा तो मेरे पास आंसर इसका नाइन आ गया। अब मैं क्या करता हूँ कि इसकी वैल्यू, अब ये समझ आ रही है आपको, मैं आपको समझा देता हूँ। जो पहली वैल्यू होगी उस सेकंड वैल्यू उसका स्क्वायर होगी। पहली वैल्यू हमारे पास क्या है थ्री, थ्री का स्क्वायर टू क्या होता है हमारे पास नाइन, इसलिए हमारे पास आंसर आ गया नाइन। अगर यहाँ पर मैं टू को टू कर दूँ, यानी कि पहली वैल्यू को अगर मैं टू कर दूं, सेकंड वैल्यू को मैं थ्री कर दूं, यानी कि थ्री उसकी पावर में चली जाएगी। जिस तरह आप लोगों ने ये देखा था, ये फार्मेट हमारे पास जो है बन गया। अब अगर ये करने के बाद कंट्रोल एस करूंगा तो इसका आंसर हमारे पास एट आ जाएगा। उसके बाद हमारे पास आता है रिमाइंडर। हमारे पास रिमाइंडर क्या होता है, रिमाइंडर से मुराद मैं आपको दिखा देता हूँ। अब मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ तो हमारे पास टू आता है, बल्कि हम लोग क्या एक काम करते हैं, इसको जो है कंप्लीट ही हम लोग जो है इसको लिख लेते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ लिखता हूँ, उसके बाद यहाँ पर लिखता हूँ फोर, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, उसके बाद आंसर जाएगा इसका रिमाइंडर। इसका रिमाइंडर हमारे पास कुछ भी नहीं आया, ये क्या बात हुई। हाँ रिमाइंडर की बचता नहीं क्योंकि फोर एट पे कंप्लीट डिवाइड हो जाता है। अगर मैं थ्री पे करूँ तो इसका रिमाइंडर टू आएगा आई थिंक, हाँ टू आएगा। अब ये क्या चीज़ है, रिमाइंडर नहीं समझ आई, बिल्कुल नहीं आई समझ, मैं आपको समझा देता हूँ। अब ये देखें, मैंने फाइव को फोर्टी को फाइव पे डिवाइड करना, सॉरी फाइव को फोर्टी पे डिवाइड करना मैंने, तो क्या करूंगा, फाइव का टेबल पढ़ूंगा, एट आ, फोर्टी आ जाए, five eight forty, forty by forty हो गया, माइनस करूंगा तो ये वाला जो जीरो है ना, ये मेरा बेसिकली रिमाइंडर है। मेरा ये जीरो जो है बेसिकली वो क्या है, रिमाइंडर है। इसीलिए जब मैं थ्री को एट पे डिवाइड करूँ तो मेरा रिमाइंडर जो है वो आ रहा है टू। अगर मैं इसकी वैल्यू चेंज कर दूं, लाइक अगर मैं इसको फोर्टी कर दूं और यहाँ पर मैं फाइव कर दूं, कंट्रोल एस सेव करूं तो मेरा आंसर जो है वो जीरो आ गया, क्योंकि कोई रिमाइंडर ही नहीं बचता, कोई वैल्यू जो है वो रिमाइंडर ही नहीं बचती वैल्यू। आई होप सो कि आपको रिमाइंडर का फंक्शन भी जो है वो समझ आ गया। उसके बाद हमारे पास बात आती है इंक्रीमेंट की। अब मैं फिर से इसको ज़रा वापस कर देता हूँ इंक्रीमेंट की। इंक्रीमेंट हम लोग बात कर लेते हैं, यहाँ पर इसको प्लस ही कर देता हूँ। उसके बाद हम लोग जो है यहाँ पर एक और लिखते हैं डॉक्यूमेंट dot write. उसके बाद यहाँ पर मैं एक HTML लिखूंगा, इसके अंदर इनर HTML जो कि होगा मेरा B R, just to line break करने के लिए, इसके अलावा कुछ नहीं। इसको डबल कोट में लिखना है, मैंने डबल कोट में लिखा। अब मैं क्या करता हूँ कि इस सी को जो है कंट्रोल सी कॉपी करके लास्ट में पेस्ट कर दूंगा, कंट्रोल एस सेव करूंगा, आउटपुट चेक करूंगा तो नाइन नाइन आंसर मेरे पास आ गया। अब मैं क्या करता हूँ, इसका इंक्रीमेंट कर दूंगा, लाइक मैं करता हूँ सी प्लस प्लस। अब क्या होगा, इंक्रीमेंट में मैंने क्या किया था कि एक वैल्यू जिसके अंदर ऐड हो जाएगी, तो ऐड होकर मेरे पास टेन आ गया। इंक्रीमेंट के बाद मेरे पास वैल्यू क्या है वो टेन आ गया। अब मैं क्या करता हूँ कि इसको डिक्रीमेंट करता हूँ, माइनस माइनस करता हूँ, कंट्रोल एस सेव करूँगा तो मेरे पास जो एट आ जाएगा। इसका आंसर क्या आता था पहले नाइन, डिक्रीमेंट किया तो मेरे पास जो है वो एट आ गया। अगर मैं इंक्रीमेंट करूँगा नाइन की बजाय मेरे पास जो है टेन आ जाएगा। I hope so कि आपको इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट arithmetic operator सारे समझ आ गए होंगे। तो अपना ख्याल रखें, तो हमें याद रखें। अल्लाह हाफिज़।